क्वेश्चन नंबर 16 देख लिया, find two positive numbers whose sum is 16 and the sum of whose cubes is minimum. तो गिवन क्या है हमें, x plus y equal to 16 और फाइंड क्या करना है, x और y फाइंड करना है। फंक्शन मिनिमाइज क्या करना है, z, z is equal to x cube plus y cube. तो ठीक है, y की वैल्यू 16 माइनस एक्स पुट कर दिया यहाँ से, तो फंक्शन हमारा किस में आ गया, z is equal to function of x हो गया। तो z को लिख लेते हैं x cube plus 16 minus x का होल क्यूब। तो ठीक है, ओपन भी कर लेते हैं इसको, ठीक है ना, क्योंकि हमें मालूम है कि a माइनस बी का होल क्यूब, ये आइडेंटिटी तो हमें मालूम होना चाहिए, a cube minus b cube minus three a b और ब्रैकेट में a माइनस बी। तो z कितना आ गया हमारे पास, x क्यूब प्लस अब ये a cube minus b cube minus three a b, three a b into a minus b, ठीक, इससे ये कैंसिल हो गया। ओके, तो ये बच गया हमारे पास 16 का क्यूब माइनस सिक्सटीन थ्री ज़ा forty eight, forty eight into sixteen. तो एक बार जरा इधर कर लेते हैं, forty eight into sixteen, sixteen eight ज़ा one twenty eight, seven sixty four, seventy four, seventy six minus seven sixty eight x plus forty eight x square. Okay, अब ये z is equal to function of x आ गया, तो ठीक है, इसे dz by dx कर लिया, is equal to zero put कर दिया फॉर टर्निंग पॉइंट्स। तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगा minus seven sixty eight plus ninety six x square, correct, ninety six x. तो ninety six x is equal to seven sixty eight, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, 8 आ जाएगी। अब इसको टेस्ट कर लिया कि यहाँ पे Maxima है या Minima है, d square z by d x square, तो कितना आ जाएगा, ये तो आ जाएगा पॉजिटिव ही आएगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू नाइन ज़ा एटीन, वन नाइन्टी टू एक्स आ गया। ठीक है, x is equal to eight निकाल देंगे तो पॉजिटिव वैल्यू ये आएगी, तो ये तो Minima आ रहा है, तो minima at x is equal to eight.
तो x की वैल्यू तो 8 आ गई। So when x is equal to eight, तो वैल्यू ऑफ y कितना आ जाएगा, y आ जाएगा 16 माइनस एट, तो ये भी 8 आ गया। तो हमारे पास दोनों पॉजिटिव नंबर्स क्या आ गए, एट कॉमा एट। तो इजी क्वेश्चन हुआ ये भी। अब क्वेश्चन नंबर 17 पे आ जाते हैं। ये फिगर बेस्ड क्वेश्चन है, एनालिटिकल लॉजिकल दोनों चीज़ें अप्लाई होंगी इसमें। हमें स्क्वायर पीस ऑफ टिन दे रखा है ऑफ साइड 18 सेंटीमीटर, 18 सेंटीमीटर, ठीक है ना। साइड दे रखा है टिन का, स्क्वायर पीस का 18 सेंटीमीटर, तो 18 बाई 18 का हमें एक टिन पीस दिया हुआ है और इसका एक बॉक्स बनाना है without top by cutting a square from each side, from each end, ठीक है ना, फोल्ड करने के लिए। तो हमने यहाँ से x काट दिया, x काट दिया इस कॉर्नर से, x x x x x x, और इसको हमने फोल्ड कर दिया। तो फोल्ड होकर अल्टीमेटली x क्या बनेगा, ये तो x है तो ये हाइट बन जाएगी इसकी, तो ये बॉक्स बन जाएगा, बॉक्स का बेस हमें मिल जाएगा और हाइट मिल जाएगी। What should be the side of square to be cut off, इसका मतलब वो x की बात पूछ रहा है हमसे, so that the volume is maximum possible, जो वॉल्यूम हो वो मैक्सिमम बन जाए, हम कितना साइड काटें x का, तो हमें क्या करना है, मैक्सिमाइज करना है volume of the box V. अच्छा, वॉल्यूम कितना आएगा बॉक्स का, ये आ जाएगा length into breadth into height. अब लेंथ कितनी रह जाएगी बॉक्स की, क्योंकि हमने x इस कॉर्नर से काट दिया, x इधर से ही फोल्ड कर दिया, तो 18 माइनस टू एक्स रह जाएगी लेंथ। सिमिलरली ब्रेड्थ कितनी रह जाएगी, तो ब्रेड्थ भी तो इतनी रह जाएगी हमारे पास 18 माइनस टू एक्स। हाइट कितनी हो जाएगी, x हो जाएगी, तो वही लिखा हुआ है x into eighteen minus two x into eighteen minus two x, तो उसे 18 माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर कर दिया। अभी जो फंक्शन है v, ये तो फंक्शन ऑफ x बन गया, तो ठीक है। अब इसे डिफ्रेंशिएट कर दिया रिस्पेक्ट टू x, तो इसे फर्स्ट मान लिया, इसे सेकंड मान लिया, तो first differential second plus second differential first, ठीक है। तो यहाँ से 18 माइनस टू एक्स कॉमन आ गया, तो ब्रैकेट के अंदर आ गया 18 माइनस थ्री एक्स सिक्स एक्स। अब टर्निंग पॉइंट निकालने के लिए आइदर दिस इज़ ज़ीरो और दिस इज़ ज़ीरो. अच्छा, यहाँ पे 18 माइनस टू एक्स थोड़ा सा और इसे कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ाने के लिए, बढ़ानी तो नहीं है, थोड़ी कम हो जाए, ये टर्म्स थोड़ी बड़ी दिख रही हैं, छोटा दिखने के लिए हम यहाँ से टू भी बाहर कॉमन ले सकते हैं, यहाँ से हमने सिक्स बाहर कॉमन ले लिया, तो टू इंटू सिक्स बाहर कॉमन ले लिया, जिससे कि हमारे पास ब्रैकेट्स के अंदर जो टर्म्स आ गई नाइन माइनस एक्स और थ्री माइनस एक्स, इसके बिना भी हमारा काम चल जाएगा, इतना इंपॉर्टेंट इशू नहीं है, क्योंकि यहाँ से हमें दिखाई दे रहा है x is equal to nine और x is equal to three. अच्छा, x is equal to nine हम ले नहीं सकते, क्योंकि अगर x is equal to nine लेंगे तो 18 माइनस टू एक्स का मतलब 18 minus eighteen is equal to zero, तो बॉक्स ही नहीं बनेगा, तो हमने इसे डिस्कार्ड कर दिया, बचा x is equal to three.
अब x is equal to three बच गया, तो अब हमने क्या किया, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट लगाया। तो ये जो फंक्शन आ गया हमारे पास, या तो हम इसमें सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट लगाएं या हम इसमें फर्स्ट डेरि-, फर्स्ट डेरिवेटिव से काम कर सकते हैं। मतलब x का वैल्यू अगर थ्री है तो थ्री से स्लाइटली नेगेटिव में हम जाते हैं तो हम देखेंगे कि dv by D x का वैल्यू कितना आएगा। <clears throat> तो अगर थोड़ा छोटा हो जाए इसका वैल्यू, x का वैल्यू लेस देन थ्री, तो ये टर्म भी पॉजिटिव आएगी, ये टर्म भी पॉजिटिव आएगी, तो ये तो पॉजिटिव है ही है, तो इससे छोटा हुआ तो ये तो पॉजिटिव ही आ जाएगा। और अगर हम x से स्लाइटली बढ़ा जाते हैं तो ये थ्री माइनस थ्री से बढ़ा जाते हैं तो थ्री माइनस थ्री पॉइंट समथिंग, तो ये नेगेटिव आ जाएगी वैल्यू, तो नेगेटिव इंटू पॉजिटिव, फिर दोबारा नेगेटिव हो जाएगा। तो दैट मीन्स हमारा जो स्लोप है वो नेगेटिव, ये वो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जा रहा है, तो इसका मतलब हम बात कर रहे हैं लोकल Maxima की। तो ये मैक्सिमम आ गया हमारे पास, ठीक है। तो फंक्शन का वैल्यू क्या होगा, मैक्सिमम होगा, कब, at x is equal to three. ये इसका रिजल्ट आ गया। तो रिजल्ट का है, रिजल्ट इसका यही है, x is equal to three. Okay, next question देख लेते हैं, सिमिलर क्वेश्चन है। A rectangular sheet of tin 45 centimeter by 24 centimeter is to be cut. तो बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, पर यहाँ पे रेक्टेंगुलर पीस है ये, इतना ही डिफरेंस है दोनों में। तो रेक्टेंगुलर तो भी क्या हो गया हमारे पास, किसी में चेंज आएगा, जो फॉर्मुलेट कर रहे हैं हम वहाँ पे चेंज आएगा, कुछ और तो कुछ नहीं है। तो लेंथ है 45, ब्रेड्थ है 24, तो फिर जो वॉल्यूम आएगा इसका हाइट तो हो जाएगा x, लेंथ कितना हो गया 45 माइनस टू एक्स और 24 माइनस टू एक्स इसका ब्रेड्थ हो गया। टर्म्स को ही अंदर मल्टीप्लाई कर लिया इन दोनों को, और फिर हमने सबको क्या किया, बिकॉज यहाँ पे तीन टर्म जनरेट हो रही हैं और तीनों को हमने क्या किया, सिंपली एडिशन और सब्ट्रैक्शन में रख दिया इसको। तो v is equal to four x cube minus one thirty eight x square plus one zero eight zero x for the ease of differentiation. अब डिफ्रेंशिएट किया इसको, तो डिफ्रेंशिएट करके हमारे पास क्या हुआ, four into three x square minus one thirty eight into two x plus one zero eight zero. अब इसमें कॉमन आ रहा है ट्वेल्व का एक फैक्टर, तो ट्वेल्व को बाहर ले लिया, इसे हमने ज़ीरो पुट कर दिया, किसके लिए, फॉर टर्निंग पॉइंट। तो ये बीच में ट्वेंटी थ्री जनरेट हो गया और नाइन्टी इधर आ गया हमारे पास। तो ट्वेंटी थ्री के फैक्टर्स क्या होंगे, एटीन और फाइव, जो कि हमारी इसको फैक्टराइज करेंगे जो हमें यहाँ पे एक्सप्रेशन दिया हुआ है।
तो यहाँ से हमारे पास क्या वैल्यूज आ गई, x minus eighteen into x minus five is equal to zero. अब x is equal to eighteen, तो x is equal to eighteen अगर हम देखें तो ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये twenty four minus two into eighteen, how is it possible, possible नहीं है, हमने इसे डिस्कार्ड कर दिया, बची x is equal to five. तो जो x पूछ रहा है एक तो फाइव आ गया। अब x is equal to five अगर हम काटें तो हमारे पास मैक्सिमम वॉल्यूम आएगा कि नहीं आएगा। तो एक तो हम ये कर सकते हैं कि हम इसे डिफरेंशिएट कर लें दोबारा से d v by d x को, या जो अभी हमने पहले किया कि अगर x का वैल्यू फाइव है, फाइव से थोड़ा कम रखते हैं x का वैल्यू, तो x का वैल्यू थोड़ा फाइव से कम रखेंगे तो ये वैल्यू भी नेगेटिव आएगा, ये वैल्यू भी नेगेटिव आएगा, तो नेगेटिव इंटू नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा। अच्छा, x का वैल्यू फाइव से ज़्यादा रखते हैं तो क्या हो जाएगा, ये वैल्यू तो थोड़ा सा फाइव से ज़्यादा रखते हैं तो ये वैल्यू तो पॉजिटिव हो जाएगा और ये वैल्यू नेगेटिव हो जाएगा। तो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जा रही है हमारी स्लोप, तो इसका मतलब हम लोकल Maxima की बात कर रहे हैं। तो हमें लोकल Maxima क्या मिला, फाइव, तो वही पूछा है इसने। और उस Maxima पे मैक्सिमम वैल्यू कितनी मिली, क्योंकि वॉल्यूम ये पूछ रहा है what should be the side of square, तो एक्स की बात कर रहा है, तो हमें मिल गया Maxima, Maxima, और ये Maxima कैसा है, लोकल Maxima है, x is equal to five, ठीक है। तो यही आंसर है इसका। सेम क्वेश्चन है जैसे पहला क्वेश्चन था, it is similar. Question number nineteen, show that of all the rectangles inscribed in a given circle the square has the maximum area. तो हमारे पास गिवन क्या है, पहले हमें गिवन है एक given fix circle. Fix circle का मतलब ये हुआ कि ये सर्कल क्या हुआ, इसका एरिया तो पाई आर स्क्वायर हुआ ना, तो इसका मतलब ये फिक्स हो गया, राइट। इसका रेडियस क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया, इसका रेडियस, रेडियस चेंज नहीं होगा क्योंकि रेडियस एक वेरिएबल है, तो एरिया फिक्स नहीं होगा, इसका क्या फिक्स हो गया, रेडियस। रेडियस को हम चेंज नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ से हम ये समझें। अब इसके अंदर हमने क्या किया कि हमने तो एक रेक्टेंगल ड्रॉ किया, तो ये एक रेक्टेंगल है जिसकी साइड हमें कोई पता नहीं है, इसकी साइड है एक्स और इसकी साइड है वाई, ठीक है। एक साइड तो ये हो गई दिखाई दे रही है हमको, साइड्स को अभी लिखते हैं कैसे लिखेंगे, तो the square has maximum area. तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि पहले तो जो गिवन है हमें एक तो फिगर बनाएंगे, तो फिगर हमने एक बना लिया, उसके बाद हमें गिवन किया है, गिवन जो है वो यहाँ पे लिख लिया। गिवन क्या है, सर्कल दे रखा है of radius R, radius R का सर्कल दे रखा है, तो इसका मतलब ये हो गया फिक्स्ड।
अब मैक्सिमाइज क्या करना है, एरिया को करना है। तो फंक्शन जो मैक्सिमाइज करना है वो फंक्शन हमारे पास यहाँ पे लिखा हुआ है, एरिया। एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ होता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ होता है। तो एक चीज़ तो ये कि हमें यहाँ पे क्या दिख रहा है, या तो हम इसे एक्स और वाई लेके चलें, बट हमने क्या किया है, इसको ट्रिग्नोमेट्रिकली प्रूव करने की कोशिश की। हमने क्या किया कि ये सर्कल है और इस सर्कल का रेडियस है आर, ठीक। अच्छा, ये जो एंगल है ये एंगल थीटा है बिटवीन द डायगोनल और ये हमारा जो साइड दिया हुआ है। तो अगर हम देखें ये साइड कितना हो जाएगा, जो ये इसकी लेंथ है, लेंथ ये r plus r two r, क्योंकि डायमीटर है टू आर और ये थीटा है, तो ये इसका जो लेंथ है टू आर कॉस थीटा हो जाएगा, ये लेंथ हो जाएगी। और विड्थ कितनी हो जाएगी इसकी, टू आर साइन थीटा, क्योंकि अभी रेक्टेंगल है, मालूम नहीं है कि ये स्क्वायर बनेगा कि नहीं बनेगा। तो हमने लेंथ और ब्रेड्थ को दोनों को एक ही वेरिएबल में ले लिए, तो वेरिएबल क्या आ जाएगा हमारे पास, थीटा आ जाएगा, आर तो कांस्टेंट है, तो इसलिए हमने क्या किया, area is equal to length into breadth. तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये तो टू आर साइन थीटा है, टू आर कॉस थीटा है। अच्छा, अब यहाँ पे एक two sine theta cos theta, एक two sine theta cos theta को हमने पुट कर दिया साइन टू थीटा, ठीक है, और फिर हमारे पास गया टू आर स्क्वायर, तो ये लिखा हुआ है ये चीज़, तो two r square sine two theta. अब ये फंक्शन ईजी हो गया, दैट मीन्स अब जो फंक्शन ए है ये किसके टर्म्स में, ये तो फंक्शन है थीटा का। अब d A by d theta कर दिया तो two r square into two cos two theta is equal to zero for turning points. Cos two theta की वैल्यू जीरो आ गई, तो थीटा की वैल्यू आ गई पाई बाय फोर, तो थीटा का वैल्यू पाई बाय फोर हो गया, ए की वैल्यू आया। अब क्या करते हैं, इसको चेक कर लेते हैं कि इस पर हमारे पास जो एरिया आएगा, जो फंक्शन आएगा वो मैक्सिमम आएगा या मिनिमम आएगा at theta is equal to pi by four. तो हमने फिर इसे क्या किया, इसको सेकेंड डेरिवेटिव टेस्ट करा दिया। तो d square A by d theta square कहाँ पे, theta is equal to pi by four पे। तो ये हो जाएगा हमारे पास कितना हुआ, आर स्क्वायर तो हमारे पास क्या है, कांस्टेंट है, टू इंटू टू पहले से था, तो फोर आर स्क्वायर तो ये लिखा हुआ है, कॉस टू थीटा का डिफरेंशियल हो जाएगा, तो ये तो minus two sine two theta आ जाएगा, ठीक है। तो ये वैल्यू हमारे पास आ गई minus two into four r square into sine ninety. तो ये वैल्यू तो क्या हो गया, ये तो लेस देन ज़ीरो हो गई क्योंकि नेगेटिव वैल्यू है ना, माइनस नेगेटिव वैल्यू है, तो ये क्या आ गई, नेगेटिव वैल्यू आ गई, देयरफॉर लोकल Maxima.
अच्छा, लोकल Maxima हो गया। अब हम देख लें अगर ये वैल्यू थीटा है तो हमारे पास ये स्क्वायर बन रहा है क्या, तो as theta is equal to pi by four, तो हमारे पास लेंथ कितनी हो गई, लेंथ हो गई two into R into cos pi by four. Cos pi by four कितना होता है, वन बाई रूट टू, और ब्रेड्थ कितनी हो गई, two into R into sine pi by four, तो ये भी वन बाई रूट टू हो गई। तो हम देख रहे हैं यहाँ पे एल बी कितना आ गया, आर रूट टू, और ब्रेड्थ पे कितना आ गया, आर रूट टू। तो जब लेंथ और ब्रेड्थ दोनों सेम हो रेक्टेंगल की तो वो क्या होता है, it is a it is a square. ठीक है, तो ये हमारे पास स्क्वायर जनरेट हो गया। तो ये बोल रहा है the square has the maximum area. Okay, next question देख लेते हैं। Question number twenty, show that the right circular cylinder, right circular cylinder of given surface and maximum volume is such that its height is equal to the diameter of the base. तो पहले तो क्वेश्चन को पढ़ना ज़रूरी है। तो ये कहता है गिवन सरफेस का मतलब गिवन सरफेस एरिया। तो एक सिलेंडर दे रखा है जिसका रेडियस है आर और हाइट है एच। इसका सरफेस एरिया कितना होता है आपको मालूम होता है क्लास टेंथ से, area is equal to two pi r h plus two pi r square. हमें मैक्सिमाइज क्या करना है, हमें मैक्सिमाइज निकाल मैक्सिमम करना है वॉल्यूम। तो वॉल्यूम भी हमें मालूम है पाई आर स्क्वायर एच। जब हम वॉल्यूम को मैक्सिमाइज करेंगे तो हमारी वो वॉल्यूम मैक्सिमम कब होगा, जब height is equal to the diameter of the base. Diameter का मतलब ट्वाइस रेडियस। तो यहाँ देखिए ये सब कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं, जो भी क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे लिखी हुई है। तो हमें एरिया दे रखा, हमें क्या दे रखा है, गिवन सरफेस एरिया, तो ए कांस्टेंट है और हमें मैक्सिमाइज क्या करना है, वॉल्यूम मैक्सिमाइज करना है और प्रूव क्या करना है कि h is equal to two r. तो ठीक है, हमने यहाँ पे फंक्शन लिखा अपना v is equal to pi r square h, पर यहाँ पे तो आर भी वेरिएबल है और एच भी वेरिएबल है। तो हमने यहाँ पे चेंज कर लिया एच को, एच को इक्वेशन फर्स्ट की हेल्प से in terms of r and a. तो ये आ गया हमारे पास एच का वैल्यू ए माइनस, ये लिख दिया यहाँ पे एच का value a minus two pi r square upon two pi r from one. तो फिर इसमें से जो टर्म कैंसिल हो रही है कैंसिल कर दिया, तो हमारे पास v का वैल्यू इतना आ गया। अब हमने देख लिया ये तो फंक्शन जो v है ये फंक्शन किसके टर्म्स में आ गया, ये तो function in terms of r आ गया, तो d v by d r कर लिया। तो a by two minus three pi r square, इसे जीरो पुट कर दिया फॉर टर्निंग पॉइंट्स। तो यहाँ से ए का वैल्यू सिक्स पाई आर स्क्वायर आ गया, a is equal to six pi r square, तो मतलब area is equal to six pi r square. अच्छा, ए को is equal to six pi r square रखा है यहाँ पे, तो यहाँ से हमारे पास रिलेशन आ जाएगा फिर आर और एच के अंदर। तो putting a in one we get six pi r square is equal to twenty four pi r h plus two pi two pi r h plus two pi r square. यहाँ पे पुट किया ना इसको, तो ये two pi r h plus two pi r square, तो ये आ गया हमारे पास four pi r square, four pi r square, क्योंकि six pi r square minus two pi r square, four pi r square is equal to two pi r h, ठीक है। तो फोर पाई आर स्क्वायर है तो इसका मतलब कितना हो गया, और ये टू पाई आर एच है, तो टू पाई आर यहाँ से कैंसिल हुआ, टू पाई आर यहाँ से कैंसिल हुआ, तो हमारे पास यहाँ पे आर बच गया, टू आर बच गया, ठीक है, और वो एच के इक्वल हो गया। So h is equal to two r. तो ये कंडीशन जो कह रहा था वो कंडीशन तो हमारे पास आ चुकी है। अब चेक करते हैं कि ये Maxima है या Minima है। तो सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट लगा दिया, तो ये तो ईजी वैल्यू है, इस पर सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट लगा देंगे, तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा और ये नेगेटिव वैल्यू आ जाएगी minus six pi r which is less than zero, therefore local maxima आ गया हमारे पास। तो लोकल Maxima किसका, फंक्शन का। फंक्शन क्या है, वॉल्यूम। तो that means we are having maximum volume कब, when height is equal to the diameter of the base and the diameter is 2r. Next question करते हैं, क्वेश्चन नंबर 21। तो ये सिमिलर क्वेश्चन है जो भी आप कर चुके हो वैसा ही क्वेश्चन है। Okay, so of all the closed cylindrical cans, तो कैन की बात कर रहा है तो सिलेंडर की बात कर रहा है, ऑफ अ गिवन वॉल्यूम, इसमें वॉल्यूम गिवन है, ठीक है। Find the dimension of a can which has the maximum surface area. तो गिवन क्या है, हमें सिलेंडर दे रखा है और of a fix volume, given volume 100, तो 100 is equal to pi r square h, ये हमें गिवन है। यहाँ से हम h is equal to 100 by pi r square, हमारे पास ये रिलेशन बन गया। हमें मिनिमाइज क्या करना है, हमें मिनिमाइज करना है सरफेस एरिया, तो ए हमें मिनिमाइज करना है, तो a is equal to two pi r h plus two pi r square, और फाइंड क्या करना है, हाइट और रेडियस। तो ठीक है, ए कितना आ गया function two pi r into h, h हमने यहाँ से कैलकुलेट किया, प्लस टू पाई आर स्क्वायर। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं जो फंक्शन ए आया, ये फंक्शन ए क्या आ गया, function a is given in terms of r, तो हमने d a by d r कर लिया। तो ये हमने किया तो हमारे पास आ गया minus two hundred upon r square plus two pi into two r is equal to zero. Manipulate करके यहाँ पे आर का वैल्यू फिफ्टी बाई पाई की पावर वन बाई थ्री आ गया, तो ये तो आर आ गया, तो ये आर आ गया हमारे पास। अब हम क्या करें, हमें आर निकालना है और इस आर को हमने पुट किया यहाँ पे, जब आर को यहाँ पे पुट करेंगे तो हमारे पास एच की वैल्यू आ जाएगी, तो h is equal to hundred upon pi r का स्क्वायर, ठीक है। अब हंड्रेड को लिख दिया two into fifty into pi to the power two by three, ये यहाँ से आ जाएगा न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से, upon pi into fifty to the power two by three. तो अब पाई को क्लब कर लिया और फिफ्टी की पावर को क्लब कर लिया, तो हमारे पास रिजल्ट क्या आ गया, ट्वाइस इंटू फिफ्टी की पावर वन अपॉन थ्री और पाई की पावर वन बाई थ्री, ठीक है ना, क्योंकि नीचे पाई है और ऊपर पाई की पावर टू बाई थ्री है, तो वन माइनस टू बाई थ्री हो जाएगा तो वन बाई थ्री आ जाएगा। तो यहाँ से हमने फिफ्टी की पावर और पाई की पावर को क्लब कर दिया तो हमारे पास ये रिजल्ट आ गया। ये क्या आ गया, ये तो एच आ गया, एच, तो एच हमें मिल गया और हमें आर मिल गया, फाइन। अच्छा, अब ये देखते हैं कि यहाँ पे ये कुछ कह रहा है मिनिमम सरफेस या मिनिमम है क्या सरफेस एरिया। तो फिर हमने इसका सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट लगाया, तो सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट तो हम किस पे लगाएंगे, हमने इसके ऊपर लगा दिया सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट। तो यहाँ से वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस फोर, ये हमारे पास क्या आ जाएगा four hundred by r cube, और यहाँ पे फोर पाई आर है तो फोर पाई आ जाएगा। तो ये दोनों वैल्यूज़ पॉजिटिव है तो ग्रेटर देन ज़ीरो आ जाएगा, देयरफॉर लोकल Minima. तो सरफेस एरिया कितना आ जाएगा, मिनिमम सरफेस एरिया की बात करेंगे तो सरफेस एरिया मिनिमम हो जाएगा। फंक्शन की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू आती है, और जो x जिसमें हम निकाल रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू जिसको हम डिफरेंशिएट कर रहे हैं, तो वो क्या होता है, that is equal to minima या Maxima. नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं एक और। Okay, that we will see in the next slides. So thank you very much.